Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं जिसे यहाँ पर देख सकते हैं। ये अरा पब्लिकेशन की बुक है, ग्लोबल टेक ग्रुप लिखा हुआ है इसमें। ये भी पुस्तक काफी अच्छी है, मेरे पास आई हुई है। ये प्रैक्टिस सेट है, इसे आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो इसमें सारा का सारा जो सिलेबस है वो कवर किया गया है। सभी सिलेबस से संबंधित इसमें प्रश्न रखे गए हैं जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए पूरा हिंदी के प्रश्न इसमें दिए हुए हैं और इनकी व्याख्या दी गई है। लखनऊ, वाराणसी, कानपुर सभी प्रमुख शहरों में सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको अरा पब्लिकेशंस की ये बुक्स मिल जाएंगे। ग्लोबल टेक ग्रुप अरा पब्लिकेशन की और भी बहुत सारी पुस्तकें आती हैं जिन्हें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर ये एक यूपी स्पेशल की बुक जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और यूपी स्पेशल उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की सभी परीक्षाओं में यूपी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और pcs में तो मेंस में पाँच और छह पेपर हो ही गया है, तो उसके लिए भी ये काफी अच्छी पुस्तक, बहुत बड़ी पुस्तक नहीं है, छोटी पुस्तक है। इसमें सिलेक्टेड जो सिलेबस है वो दिया हुआ है, मैप के द्वारा अच्छी तरीके से समझाया गया है, ग्राफ के द्वारा भी बताया गया है। जैसे देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के इतिहास, उत्तर प्रदेश का भूगोल, उत्तर प्रदेश की योजनाएं, सब कुछ आपको इस पुस्तक में मिल जाएगा। तो इस पब्लिकेशन की जितनी भी बुक्स हैं वो काफी अच्छी हैं, चाहे वो सामान्य हिंदी के प्रश्न हो, चाहे वो पुलिस कांस्टेबल का प्रैक्टिस सेट हो और चाहे वो उत्तर प्रदेश स्पेशल हो। इन सब पुस्तकों की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में उपलब्ध करा दी है, अगर आप लोग चाहें तो वहां से ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सभी छात्रों को मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं। सबसे पहले सूचना दे दूं कि प्रयागराज में आज तैंतीसवें दिन भी बेरोजगार छात्रों का धरना प्रदर्शन जारी रहा। आप लोगों को पता होगा कि प्रदेश इसमें शीतलहर की चपेट में है, फिर भी विद्यार्थी यहां पर लगातार पत्थर गिरजाघर में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इन विद्यार्थियों की मांग है कि TGT PGT exam जल्द हो, शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन जल्द से जल्द हो और LT grade आदि से शिक्षक भर्तियां हैं उनको विज्ञापन जल्द निकले। शिक्षा सेवा चयन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति के आवेदन का आज अंतिम दिन है, पंद्रह तारीख, और विद्यार्थी दबाव बना रहे हैं कि किसी तरीके से जल्द से जल्द सदस्य आ जाएं, चयन आयोग का गठन हो और जो शिक्षक भर्तियां हैं वो जल्द से जल्द शुरू हो सके। इसी को लेकर के सत्रह जनवरी को लखनऊ में भी इन विद्यार्थियों का सम्मेलन है। हालांकि मीडिया की प्रमुखता में समाचार पत्रों में ऐसी कोई सूचना नहीं है, तभी मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं। रोजगार की जो बातें हैं वो बहुत कम दिखाई जाती हैं, इसलिए अगर आप लोग वीडियो को शेयर करेंगे तभी रोजगार का जो मुद्दा है वो प्रदेश में बन पाएगा, अन्यथा की स्थिति में ये चीजें मुद्दा बन ही नहीं पाएंगी और सभी भर्तियां जो है वो लंबित रहेंगी। अगली सूचना है, ये जो पत्र भेजा गया है सभी विद्यालयों के लिए, समस्त जिलाधिकारियों के लिए, और इसमें कहा गया है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय मान्यता प्राप्त विद्यालय में मौसम विभाग के पूर्वानुमान और शीतलहर की संभावना के कारण सोलह जनवरी से लेकर के सत्रह जनवरी तक अवकाश के संबंध में, तो इसमें लिखा हुआ है कि परिषदीय और मान्यता प्राप्त विद्यालयों में सोलह जनवरी एवं सत्रह जनवरी को विद्यालय में शिक्षण कार्य बंद रहेगा।
छात्र छात्रा विद्यालय में नहीं आएंगे। शिक्षक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, अन्य कर्मी विद्यालय में उपस्थित रहकर के अन्य प्रशासनिक कार्यों और दायित्वों का निर्वहन करेंगे। अगली सूचना है समूह गा के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए उच्च शिक्षा निदेशालय ने मांगा विवरण। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से होगी भर्ती। राजकीय महाविद्यालयों में समूह गा के सतहत्तर पद हैं रिक्त। प्रदेश के राजकीय महाविद्यालयों में समूह गा के रिक्त पदों पर भर्ती की तैयारी शुरू हो गई है। इसके लिए सूबे के सभी महाविद्यालयों से समूह गा के रिक्त पदों की जानकारी मांगी गई है। उच्च शिक्षा निदेशालय की तरफ से इसके लिए अलग से प्रारूप जारी किया गया है, जिससे समूह गा के अंतर्गत रिक्त पदों को शीघ्र भरा जा सके। राजकीय महाविद्यालयों में लंबे समय से खाली समूह गा के रिक्त पदों पर भर्ती के लिए प्रयास चल रहा है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने सभी राजकीय महाविद्यालयों से इसके लिए जारी किए गए प्रारूप के अनुसार विवरण मांगा है। साथ ही निर्देश दिया है कि एक सप्ताह के अंदर विवरण संकलित करने के बाद उसका अधियाचन शासन को भेज दिया जाएगा। तो समूह गा की ये जो भर्ती होगी वो अगले पीईटी से आ सकती है और फिर से एक जूनियर असिस्टेंट की नई वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है। उसमें इस तरीके के अलग अलग विभागों के पद हो सकते हैं। हृदयाघात के कारण मशहूर शायर mhnavvar Rana के निधन हो गया है, उनको लेकर के भी सूचनाएं हैं। प्रयाग प्रयागराज में एक और प्रतियोगी छात्र ने आत्महत्या की है। लिखा है कि डभाव गांव में शनिवार रात एक प्रतियोगी छात्र ने फंदे से लटक करके जान दे दी है। रविवार दोपहर पहुंचे उसके भाई राघवेंद्र सिंह की तहरीर पर पुलिस ने लिखा पढ़ी की है। अगली सूचना BED की है। BED को जब से प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर किया गया तब से पूरे देश में लगातार विरोध हो रहा है और इसके इसके बाद में BED के छात्र केंद्र सरकार से गुहार लगा रहे हैं। सोशल मीडिया में, ट्विटर में, फेसबुक में और जगह जगह विद्यार्थी प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। कल कल पश्चिम बंगाल में जबरदस्त प्रदर्शन हुआ। ये देख सकते हैं आप लोग, तरुण मौर्य तरुण मौर्य हैं कोई, और बहुत सारे जो विद्यार्थी कल पूरे दिन ट्विटर पर अभियान चलाया। यहाँ पर देख सकते हैं ये विद्यार्थियों ने अपने मुंह पर ही कालिख पोती और यहाँ पर एक के एनसीटीई से, केंद्र सरकार से, मानव संसाधन विकास मंत्रालय से, धर्मेंद्र प्रधान इत्यादि को यहाँ पर टैग किया है और लिखा केंद्र की बीजेपी इंडिया सरकार ने करोड़ों BED धारियों के साथ अन्याय किया है। एनसीटीई दिल्ली एनसीटी को टैग किया है। भारत के शिक्षा मंत्री के कहने पर 28 जून 2018 को अधिसूचना जारी करती है। इस अधिसूचना के आधार पर BED डिग्री करने वालों को क्या दोष है? इन विद्यार्थियों ने BED किया और उसके बाद में इन छात्रों को बाहर कर दिया गया। जो जिन्होंने BED किया उनको तो बाहर किया ही जा रहा है, साथ में जो लोग नियुक्ति पा चुके हैं उनको भी बाहर किया जा रहा है। इस वजह से ये प्रदर्शन और तेज हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं किसी छात्र ने लिखा कि हमारी बर्बादी का राजपत्र भाजपा सरकार लाई लेकिन बचा नहीं पाई, करोड़ों BED धारियों का जीवन बर्बाद किया।
तो सरकार के गलत निर्णय की वजह से सरकार को अगर ऐसा करना था तो BED को प्राथमिक में शामिल ही नहीं करना चाहिए था। अगर सरकार ये गजट ही नहीं लाती तो BED के जो छात्र हैं वो प्राथमिक वाला टीईटी करते ही नहीं और बहुत सारे लोग BED भी नहीं करते, वो कुछ किसी और प्रतियोगिता की तैयारी करते। विद्यार्थियों का समय भी गया, पैसा भी गया और करियर भी चला गया।
तो प्राथमिक के लिए हालांकि एक और रिव्यू पिटीशन डाली जाने की तैयारी हो रही है। और अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट का रुख देखें, बहुत सारे विद्यार्थी मुझसे पूछते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा, तो सुप्रीम कोर्ट का अगर रुख देखें देखें हम लोग हाल ही के दिनों में जितने भी BED की तरफ से जो केस डाले गए हैं उसमें अच्छा नहीं है। जो वर्तमान बेंच है, चाहे वो सुधांशु धूलिया हो चाहे अनिरुद्ध बोस हो, इनकी जो बेंच है वो BED छात्रों के हित में नहीं है। हालांकि विद्यार्थी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पिछली बहस में कहा था कि अगर आप लोग उस ऑर्डर को रिव्यू के लिए कहेंगे तो हम सुन सकते हैं, कुछ नए तर्क हो तब बताइएगा। और विद्यार्थियों ने कुछ नए तर्क देखे हैं, कुछ एक्सपर्ट कमेटी की राय वगैरह देखी है, देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये तरीका यही हो सकता है जो आप लोग शासन से सरकार पर ज़्यादा से ज़्यादा अगर दबाव बना पाते हैं, लोकसभा के चुनाव भी होने वाले हैं और अगर चुनाव हो गए तब फिर आपका दबाव नहीं बनेगा, क्योंकि मामला केंद्र सरकार का है, फिर पाँच साल बाद ही चुनाव होंगे केंद्र सरकार के। तो जिस तरीके से विद्यार्थी प्रयास कर रहे हैं पश्चिम बंगाल में या अन्य राज्यों में, उसी तरीके के प्रयास हर जगह होना चाहिए। वहीं पर एक और सूचना है आज के समाचार पत्रों में कि BED की मान्यता हटी तो सवा लाख अभ्यर्थी कम हुए। सीटेट की बात हो रही है, लिखा राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद ने एक से पांचवीं कक्षा में BED की मान्यता समाप्त किए जाने का बड़ा असर हुआ है। इसका असर दिसंबर में सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए लिए गए आवेदन में देखने को मिल रहा है। पेपर वन एक से पांचवीं कक्षा में सवा लाख कम आवेदन प्राप्त हुए हैं। एक लाख अभ्यर्थी कहां पर कम हुए हैं, ये बात बिहार की है। अगर पूरे देश की बात करें तो पांच लाख आवेदन कम प्राप्त हुए। यहाँ पर लिखा कि वहीं देश भर में अगर पेपर वन की बात करें एक से पांचवीं तक की, तो पिछले सत्र से पांच लाख कम अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। पिछली बार चौदह लाख विद्यार्थियों ने आवेदन किया था, इस बार नौ लाख विद्यार्थियों ने आवेदन किया है। वहीं पर बिहार से एक और वैकेंसी आई है एग्रीकल्चर ऑफिसर की एक हज़ार इक्यावन पदों पर, उसके बारे में भी जानकारी दी गई है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। लास्ट डेट इसकी अट्ठाईस जनवरी ही है और अधिक जानकारी आप लोगों को B P S C dot B I S dot N I C वेबसाइट से मिल जाएगी। आज की वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।